नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। राजद सुप्रीमो देश के कद्दावर नेता लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले यानी कोषागार के मामले में जेल में बंद है। कोर्ट ने उन्हें पांच साल की सजा सुनाई है, साथ साथ साठ लाख रुपए का जुर्माना भी उन पर लगाया गया है। जैसे ही यह फैसला निकलकर सामने आया, पूरे राजद परिवार में निराशा देखने को मिली, लेकिन अब राजद अपनी नई पारी के लिए खुद को तैयार करने में जुट चुका है। अपनी पार्टी के विस्तारीकरण और संगठन को मजबूती प्रदान करने के लिए राजद के तरफ से अब Jharkhand में आने वाले 6 मार्च से सदस्यता अभियान की शुरुआत की जा रही है और अब पार्टी के द्वारा एक टारगेट भी तय किया गया है। आपको बता दें कि वर्तमान नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने ये बात कही है कि जो भी पार्टी में सदस्य लाएंगे उन्हें पार्टी के तरफ से टिकट दिया जाएगा। दरअसल लालू यादव और लालू यादव की पार्टी राजद फिर से एक बार चर्चा में है। लालू यादव को जहां चारा घोटाले के एक और मामले में पांच साल की सजा हुई है, वहीं उनकी पार्टी लालटेन की लौ को गांव-गांव, घर-घर तक पहुंचाने का लक्ष्य लिए राजनीति के मैदान में कूद पड़ी है। सदस्यता अभियान के बहाने Jharkhand में लालू यादव को जेल और दूसरों को बेल के मुद्दे पर राजद के कार्यकर्ता जन गोलबंदी की रणनीति बना रहे हैं। Jharkhand में सदस्यता अभियान का लक्ष्य 25 लाख रखते हुए इसकी शुरुआत संथाल परगना से 6 मार्च को होने जा रही है। राजद के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष संजय सिंह यादव का कहना है कि उनके वोट के दम पर चुनाव जीतने वाले मौका आने पर उन्हें ही भूल जाते हैं। इसीलिए राजनीति के मैदान में राजद की ताकत आने वाले दिनों में लोग खुद महसूस करेंगे। गौरतलब है कि Jharkhand राजद ने पूर्व विधायक से लेकर पूर्व सांसद और जिलाध्यक्ष से लेकर पार्टी के वरीय नेता के लिए सदस्यता का टास्क तय किया है। सदस्यता के आधार पर ही bihar और Jharkhand में राजद का टिकट मिलने की बात कही जा रही है। ऐसे में राज्य के राजद नेताओं को इस बात का यकीन है कि जब तक लालू यादव जेल में बंद रहेंगे, उनके समर्थक पार्टी की ताकत को बढ़ाने का काम करेंगे। राजद के प्रधान महासचिव संजय यादव के मुताबिक लालू यादव के संदेश को राज्य के हर गांव तक पहुंचाने का काम राजद के नेता और कार्यकर्ता करेंगे। लालू यादव के जेल जाने से उनका मनोबल कमजोर होने के बजाय उनके अंदर नई ऊर्जा का संचार हुआ है। राजद के नेता गांव-गांव जाकर लालू के जेल में रहने को गरीबों की आवाज को कैद में रखे जाने जैसा बताएंगे। आपको बता दें कि Jharkhand में राजद के लिए 25 लाख सदस्य बना पाना नामुमकिन सा टारगेट नजर आ रहा है। राजद की मौजूदा संगठनिक क्षमता के बूते की ये बात नहीं मानी जा रही है। फिर भी राजद के नेता बड़ा लक्ष्य तय कर सदस्यता अभियान को सफल करने में जुट गए हैं। हालांकि लालू यादव के जेल में रहने या रिम्स में इलाजरत रहने का राजद को कैसे राजनीतिक लाभ मिलेगा, यह तो देखने वाली बात होगी।
जहां एक तरफ राजद परिवार में हताशा देखने को मिली, तो वहीं एक बार फिर से राजद नए सिरे से अपनी राजनीतिक पारी खेलने को तैयार हो चुका है। bihar में सबसे बड़ी पार्टी बनाने के बाद अब राजद Jharkhand में अपने विस्तारीकरण को कदम आगे बढ़ाने जा रहा है। राजद ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि आने वाले 6 मार्च से सदस्यता अभियान को चलाया जाएगा और जो भी लोग राजद में सदस्य बनाए बनाएंगे और राजद में सदस्य को लाएंगे उन्हें राजद की तरफ से टिकट भी दिया जाएगा। लगातार लालू प्रसाद यादव के जेल जाने के बाद पार्टी खुद को मजबूत बनाए रखने का काम कर रही है और अब इसी बहाने गोलबंदी की रणनीति राजद के कार्यकर्ताओं की तरफ से Jharkhand में देखने को मिलेगी। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए News4Nation में। नमस्कार।